दोस्तों ये देखिए बारिश का क्या फ़ायदा और क्या नुकसान होता है, मैं आपको दिखाऊं। बारिश का पानी हमारे पौधों के लिए अमृत समान होता है, जो पौधों की नेचुरल ग्रोथ में बहुत ही सहायक होता है। लेकिन उसके साथ जब तेज़ हवाओं के साथ बारिश चलती है तो उसका रिजल्ट कुछ इस प्रकार होता है। ये देखिए मैं दिखाऊं अपने गार्डन में जो पौधे हमारे थोड़े बड़े थे वो सारे पौधे आप देख सकते हैं इस प्रकार से उनका रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है। ये एक गमला मेरा देखिए, ये चंपा का पौधा गिर के टूट गया है। तो इस प्रकार के रिजल्ट भी बारिश के अपने गार्डन में हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन बारिश जितनी ज़्यादा लाभदायक होती है, बारिश का पानी गमलों में पड़ता है, मिट्टी में पड़ता है, तो उसमें नाइट्रोजन की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, उसकी पीएच वैल्यू थोड़ी ज़्यादा होती है, तो पौधों के ओवरऑल ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। पौधे बहुत तेज़ी से ग्रोथ करते हैं बारिश का पानी पाने के बाद। लेकिन जब बारिश तेज़ हवाओं के साथ चलती है तो उसके साथ ये जो नुकसान मैं आपको दिखा रहा हूँ, गमले गिर जाना, फूट जाना, साथ में मिट्टी निकल जाना, पौधे की जो टहनियाँ हैं उनका टूट जाना, ये सारे नुकसान भी साथ में होते हैं। इसके अलावा मैं और दिखाता हूँ, आप इधर देखिए ये मक्के के पौधे हैं हमारे। तो जब तेज़ हवाएं चलती हैं तो इनकी जो टहनियाँ होती हैं देखिए इस प्रकार से डाउन हो जाती है। तो इन सभी चीज़ों से बचने के लिए जब भी आपके यहाँ बारिश का मौसम हो तो आप जो प्रिवेंट कर सकते हैं उसमें क्या होता है कि जो आपकी स्टेम है ना, मेन स्टेम, जो कमज़ोर पौधे हैं या फिर जो बहुत बड़े बड़े पौधे हैं, तो उनको जो बड़े पौधे हैं, जो गमले छोटे गमले में बड़े पौधे लगे हुए हैं, उनको आप ऐसी जगह पे प्लेस कीजिए जहां थोड़ा सा कोना हो या किसी दीवार का सपोर्ट हो। तो उससे क्या होता है कि हवा सीधे पास नहीं होती है। मैंने जो गलती करी थी आप देख सकते हैं ये पौधे ऐसे सीधे रखे हुए हैं, तो जो पौधा, जो गमला हल्का पड़ गया वो पौधा गिर गया और गमला टूट गया। पर आप इससे बचने के लिए क्या कर सकते हैं, इस प्रकार से जैसे मैंने यहाँ दीवार है, देखिए दीवार के सामने ये पौधे रखे हुए हैं, तो इनमें से एक भी पौधे नहीं गिरेंगे क्योंकि हवा पास नहीं हो रही सीधी सीधी, तो हवा इन पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं डाल पाएगी। दूसरी चीज़ कि जो छोटे पौधे हैं गमले में लगे हुए हैं या कमज़ोर हैं, लेगी से हो गए हैं, तो उनको इस प्रकार से बांस से सपोर्ट दीजिए जिससे कि ये इनकी टहनियाँ कमज़ोर होकर टूटे नहीं, गिरे नहीं। तो और जो छोटे जैसे ये मक्के के पौधे हैं, इन्हें आप सपोर्ट दे सकते हैं छोटे छोटे बांस की मदद से, जिससे कि ये नीचे की तरफ बेंड ना हो और टूटे नहीं। तो ऐसे में आप अपने पौधों को, छोटे पौधों को और गार्डन को बारिश से, तेज हवाओं से होने वाले नुकसान से बचा सकते हैं और सपोर्ट दे सकते हैं अगर आप, तो वो भी बहुत बढ़िया होगा। और बारिश का जो पानी है वो तो सभी पौधों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। ये लगातार इस समय मौसम ख़राब चल रहा है, अचानक बारिश हो जा रही है, तो उस बारिश से हमारे पौधे काफ़ी अच्छे से ग्रोथ भी कर रहे हैं, साथ में इस प्रकार से थोड़े बहुत नुकसान भी हमें उठाने पड़ते हैं। तो इससे मेरे तो एक दो गमले इस बार टूट गए हैं, मैं इसे बचाने के लिए अगली बार इन्हें इनके प्लेसेस चेंज करूंगा, सही जगह पे रखना पड़ेगा, सपोर्ट भी देना पड़ेगा। तो अगर आपके यहाँ अभी तक तेज़ हवा के साथ बारिश नहीं आई है तो आप इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपने गार्डन को देख लीजिए, पौधों को सही से प्लेस कर दीजिए ताकि आपके पौधों को इस प्रकार से कोई नुकसान ना हो।